ग्रहन होने वाला है, हलाकि भारत में इसका असर देखने को कम ही मिलेगा बिलकुल लौरा जोतिशारियों के मताबे एक राशियों पर इसका असर होगा किन-किन देशों पे सुर्ग रहन देखने वाला है? ये देखिया हमारे इस खास रिपोर्ट में इस दोरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिति बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रैन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेहन होगा सूरे ग्रेहन की अफ़दी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हलाकि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चहां सूर्य ग्रहन लगता है वही पर इसका प्रभाव भी पड़ता है आज झां आज में वहीं कि आंते हैं कि आर्ट तारीकों कोई अड़े यारह रहा है सूरेत और शूरी ग्रहन जब होता है तो सब्सक्रावनुस जब होता हैровले करूफंद के सिर्थ। जिन देशों में सूर्य ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूर्य ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रेहन की स्तितीब बनती है सूमवार आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रेहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन रासियों पर भी इसका असर है रिष्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दूशार जो ही यहां पर जात्मेनों बजितर बारागी उसके और ज्यारा विश्ट सक्तावन में तका समय इस रहेगा प्रहें कि यह पाहा के देशों में फिलाल भारति पर कोई सूर्य तक का ऐसा कोई ठवाओ नहीं है लेकि कुछ दासियां है अगर सूर्य ग्रहन है पर असका असर जाता है जैसे कि प्रश्चित आसी है परक्रासी है और कुमरासी है इन ती दासियों पर इसका विश्चिस असर रहेगा देखने को बिले अमूमन माना जाता है कि सूर्य ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूर्य को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूर्य ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बियो रिपोर्ट न्यू बबुईजाब बबुई पनी एंवे को भी ना बबुईजाब बबुईगार कि झाल ना बार मता